और ये जो है H2O मेर और प्लस हाए अफ, O2 मेर तूट रहे है अमचे करते हैं कि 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 क्या हो रहा है, Oxidation कान हो रहा है, किसका Reduction हो रहा है यहां पे देखते हैं Oxygen पे अगर Free State मेरे तो 0 हो जाएगा और यहाँ पे oxygen पे कितना जाएगा minus 2 और इस पे कितना जाएगा plus 1 similarly यहाँ पे देखते हैं अगर oxygen पे निकालिएगा तो hydrogen पे अभी भी plus 1 है लेकिन oxygen पे कितना हो जाएगा 2 और यहाँ पे 2x equal to कितना हो जाएगा minus 1 हो जाएगा कि यह समझ मैं है H2O2 में O का कैसे निकाले आप लोग ऐसे निकाल सकते हो H2O2 hydrogen का 1 होता है तो 1 into 2 और यहाँ पे हमारे पास plus 2x equal to 0 तो 2x equal to minus 2 and x equal to minus 1 तो इसलिए यहाँ पे oxygen का कितना हो गया minus 1 हो जाएगा ठीक है अब हम बात करते हैं कि oxygen जो है वो minus 2 में जा रहा है इसका मतलब क्या हो रहा है reduction हो रहा है oxidation हो रहा है reduction कोई यह नहीं कहना कि minus 1 है minus 2 हो गया बढ़ गया negative में जितना ज़्यादा value हो तो उतनी छोटी होती है इसका मतलब यह क्या हो रहा है आपका reduction हो रहा है ठीक है अब देखिए O2 का minus 1 से 0 जाना क्या होगा oxidation ठीक है इसको हमनों क्या कहा देते है oxidation कहा देते है अच्छे जो reduction होता है उसको हमनों क्या कहते है oxidizing agent oxidizing agent कहा देते है ठीक है इसको हमने क्या कहा दिया oxidizing agent कहा दिया और इसको उम्लोग क्या कहा देंगे reducing agent तो इस प्रकार से यह लोग निकाल सकते देखें यहाँ पर एक ही molecules का oxidation भी हो रहा है, reduction भी हो रहा है तो इस type के molecules को उम्लोग क्या कहा देते हैं disproportion reaction disproportion में नाम से भी पता लग रहा है कि dye मतलब हो गया यहाँ पर देखें जब एक ही molecules का oxidation होता है यहाँ पर यह कितना जीरो है और यहाँ पर कितना है आपको पता है कि hydrogen और यहाँ पर फास्पुरस है तो फास्पुरस का कितना हो जाएगा माइनस तरी ठीक है अब यहाँ पर निकाल लेते है कि हमारे पास है फास्पुरस का निकालना हो मैं यहाँ पर sodium का प्लस वन ले लेता हूँ hydrogen का हमनों कितना ले लेते है प्लस टू और फास्पुरस का निकालना है माइनस पूर एक्वल टू जीरो तो थ्री तो एक्स की value कितनी आए जाएगा प्लस प्लस और इहाँ पर तो यहाँ पर बरन ऋगए अगर देखें यह यहां से जीरो से माइनस त्री जा रहा है तो क्या हो रहा है reduction reduction हो रहा है इसका तो क्या हो गया reduction हो गया और दूसरे वाले मॉलेकुल्ट का क्या हो जाएगा oxygen कै एक ही मॉलीक्यूल का ऑक्सीडेशन भी हो तो इस ट्राइट को मिलों क्या कहतें इस प्रोपोर्शwachर कमब प्रोपोर्शन में क्या होता है यहापे देखेए कि रिवर्स अफ डिसप्रोपोर्श प्लस C L माइनस और यह क्या हो गया C L 2 and O H माइनस ठीक है यह तो जीरो हो जाएगा यह माइनस वन हो जाएगा यहां पर निकाल लेते हैं ऑप्सिजन का माइनस टू इसका तो कितना हो जाएगा प्लस वन प्लस वन से जीरो पर जाना क्या होगा रिडक्शन यह तो क्या हो जाएगा आपका रिडक्शन हो जाएगा और C L माइनस से क्या है जीरो पर जाना माइनस वन से उसका क्या हो जाएगा ऑक्सिडेशन बढ़ गया तो यहां पर देखिए दो मॉलीक्यूल का एक molecules के साथ क्याल रहा है oxidation and reduction तो इस type को कहते है कम proportional यानि कि दो कम आएने यानि कि मिला रहे है बुलाना अम जिसको कहते है और वो particularly एक ही molecules का के साथ क्या कर रहा है reduction and oxidation तो इस type को मैं लो क्या कहते है कम proportion कहते है इसी दिखिए यहाँ पर sulfur का 0 हो जाएगा मैं change कर देता हूँ sulfur का कितना होगा 0 और यहाँ पर निकालीएगा तो कितना हो जाएगा oxygen पर कितना हो तो minus 2 यहाँ पर कितना हो जाएगा plus 4 यहाँ पर कितना हो जाएगा sulfur का hydrogen का कितना हो तो plus 1 तो यहाँ पर कितना हो जाएगा माइनस टू अब देखिए यहां से माइनस टू से यहां जाएगा तो क्या होगा इसका Oxidation यानि कि बढ़ रहा है Negative से positive जारा है तो इसका Oxidation होगा और यह plus 4 से 0 जारा है तो इसका क्या हो जाएगा Reduction Reduction हो जाएगा Disproportional reaction में क्या होता है कि इधर साइड का एक Molecules उधर साइड के दो Molecules के साथ Oxidation Reduction करता है तो उसको Disproportional करते है यानि कि तूटने के बाद कम Proportional में क्या होता है दो Molecules एक साथ Combine होके पर्टिकुलर इस Product साइड के एक Molecules के साथ Oxidation Reduction को करता है तो उसको में लोग कह देते है कम Proportional reaction कह देते है तो ले क्लियर है ये सर्जाइड का साथ वो भी साथ जी सर्जाइड ये भी जो आपने कराया सर्जाइड कम Proportional असर जो कह देता सर्जाइड वो सेम ही है नहीं अंतर क्या था इधर साइड एक था और इधर साइड तो होता देखिए पिछले वाले में क्या था कि इधर साइड का एक मॉलिकूल और प्रोड़क्ट साइड का दो मॉलिकूल जबकि कम Proportional में क्या है कि reactant साइड का दो मॉलिकूल और प्रोड़क्ट साइड का एक मॉलिकूल होता है ठीक है अब हम बात करते हैं बैलनसिंग का जो सबसे पहला मेटग होता है हीट यहीर रॉल मेति जो कि आप सब आप समय को पता हाऊ 번akาง ठीक है अच्छे का देखिए आप लोगों के मैं गाओ इसे को बैलनस की दिये तो आप लोग इसway बैलन्स कर सकते हैं कि बहुत ही सिंपल सा दिया हूं कि बना कि निका साइद बैलन्स होने में दिक्कत हो रहा होगा एक को बैलन्स कर रहे हो तो दूसरा बगाड़ जा रहा हो ऐसे ही हो रहा है आप अगर सोचोगे कि ऐसे बैलन्स करेंगे तो थोड़ा अफ़ा डिक्कल्ट है यह हीट एंड ट्राइल में तर्ट से वर्क नहीं करेगा जैसे किनी को नहीं समझ मैंत मेरे को समझाने का प्यास पर फिर में रेस करके फिर मैं आपको एवी सीडी में तर्ट सिखाऊंगा यह एक्वेशन है मैं बताने के लिए आपको देखिए कैसे एक को बनाओगे तो दूसरा जो है बिगड़ जाएगा सबसे पहले हम लोगों ने कहा था कि आपको मेटल को फिर नॉन मेटल को फिर आउसिजन को फिर हाड्रोजन को इस प्रकार से बैलन्स करना सबसे पहले देखिए मेटल तो है नहीं हम नॉन मेटल प्याजाता है पासफुरस एक है फिर प्रकार प्रकार से बैलन्स कर दिया पासफुरस एक से एल फाइब आडूजन एक पाइस तिर एक इस बहुत ही सिंपल साथ है कि पिलाल हम लोग बात करते कि इसी को अगर जो मुझे बैलंस करना हो एक अनदर तरीका जब आपके पास एक कुछ इस टाइप पे कोशन आएगे जहां पर एक के बनाने से दूसरा बिगड़ तो हम कै कैसे सॉल्व करेंगे ठीक है यहां तो बहुत ही असान है लेकिन आगे मैं आपको समझाओंगा कि में भी हो सकता है कि जो है आपको क्या हो डिपिकल्ट लिए जैसे आगे कोशन भी है वहाँ पर बताले तो सबसे पहले क्या करना कि जो भी है आप उस रियक्शन को लिख ले हमें क्या गरना है कि ABCD लिख रहना है अब ए बी सी डी अगर और भी एलिमेंट होते तो इस प्रकार से लिख लेते हैं ठीक है इतना से तो ख्लियर होगी होगा अब क्या लगना कि रियक्शन साइड के एक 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 एलिमेंट बिजिए यहां पर हम लोग फास्पुरस लेते ह इसका मतलब फास्पुरस आगे में इतना तो उतना ही टाइम सो जाएगा तो एह हो जाएगा प्रोड़क्शन कितने है वान सी वान सी है ना मतलब आगे जो जो चीज से आपने मल्टीप्लाइ किया उसको दुलिखना पड़ेगा ना कि इतने मॉलिक्शन है इतने और प्रोड़क्शन कितना है दी यानि कि सील की पास वान आर आगे दी है तो यानि कि दी हो जाए आगे वाले जुरू मल्टीप्लाइ करने ओके अब हम बात करते है है डूजन की मुझे बते है रियक्टें साइड कितने है डूजन है टूबी बैस गूड और राइट हैं सा 3C प्लस D यह भी तो है ठीक है तो यह हो गया अब हमने क्या करा कि इस प्रकार से लिख दिया अब बस आपको कुछ नहीं करना है अब आप मान लेजे कि लेट कोई भी ऐसा वेल्यूम मानना एलिमेंट का या एबी सी का जिससे क्या होना कि ज्यादा से ज्यादा आपकी वेल मान लो तो मेरे को दिक्कात हो जाएगे अगर मैं A की वेल्यूम मानना तो मेरे लिए सारे आसान हो जाएगे या C की भी वेल्यूम मानना तो भी मेरे लिए क्या हो जाएगा आसान हो जाएगा वगर दी की वेल्यूम मानते हो तो A की वेल्यूम अगर जब 1 मानते हो और कैसा तो हमने यहां पर क्या गरा है अगर आपने एक वान माना तो सी की वैलू कितनी हो जाएगा तो दी की वैलू कितनी हो जाएगे तो दी की वैलू 5 होगी अब मुझे बते हैं कि बी की वैलू 5 है तो 5 की वैलू पूट कर दिये तो टूबी इकवल टू एट तो बी इकवल टू कितना हो गया अब यहां पर हम क्या गरेंगे कि जो जो वैलू लिखे थे आप उनको पूट कर दिजिए ए इकवल टू वन तो कुछ भी मत लिखे चाहिए तो आप लिखना चाहते है तो वन लिख सकते है बी इकवल टू 4 है तो यहां पर 4 लिख दिजिए सी इकवल टू 1 है तो कुछ भी मत लिखे डी इकवल टू 5 है तो यहां पर 5 लिख दिजिए और देखिए आपका इफिशन क्या होगे बैलास हो गया अगर आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते थे कि PCL 5, 4H2, 3, 1 ना भी लिखो तो कोई दिक्कत नहीं होता है लेकिन इसमें क्या होगा कि अगर कोई भी difficult simple वाला आएगा तो आप आसानी से calculate कर लेगा जिसे मैं हां जी भूली है सर हमने O क्यूं नहीं लिए तो आक्सिजन ले लेते हैं ठीक है आक्सिजन का हमारे पास कितना है इधर B और एक्वल को कितना है 4 से तो C की value हमारे पास कितनी आ जाएगी 1 है तो B की value यहां से भी निकाल सकते थे 4 आपके जैसिक चाहँ ठीक है यहां से भी आम लोग क्या कर सकते थे से भी C की value 1 है पान रखते तो फोन रखते तो फोन रखते तो इतना ताम जाम में हमें बच जाते हैं प्ले क्लियर है है अजी बिले मर्स पर हर जगा वान लेंगे वैली नहीं आप ऐसी मानना जिससे ना कि समझाता हूं फिर ज़्यादा clarity आगी एक दो कोशन करेंगे ना फिर आपको clarity मिलेगी अब देखिए यहां पर मैं इसको balance करके आपको दिखाता हूं साइर यह जल्दी balance नहीं होगा तो HNO3 और यहां पर हमारे पास क्या हो जाएगा है H2SO4 प्लस NO2 प्लस H2O ठीकि सल्फर है एक है सल्फर एक है नाट्रोजन को balance करते हैं नाट्रोजन एक है नाट्रोजन एक है अब oxygen गया देखिए तीन है इधर कितना चार दो छे एक साथ अब हम किसको balance करें अगर मैं यहां पर 3 कर देता हो तो 9 हो जाएगा 4 और 2 6 2 9 किसी तरीके से भी कर रहे है तो अगर इधर मैंने 3 कर दिया तो इधर विगड़ जा रहा है तो यह जो equation है एक को बनाऊगे नहीं तो दूसरा बिगड़ जा एक को मनाने चले है जो दूसरा रूट जा रहा है ठीक है तो इस टाइप के question में क्या गरना हम जो है आप लोगों को भी आती होगी ठीक है अब यहां पर देखे क्या करना है कि जो भी है तो आप उस हिसाब से लिखते चले जाएगा तो sulfur मुझे बताई कि right hand side में यानि कि reactant में कितना है तो हम नहीं के अगरा यह लिख दे और कहीं कि नहीं तो प्रोड़क्ट में कितना है अब हम बात करते है हाइड्रोजन की कोई छोट ना जाए इसरे सिक्वेंस में लेते हैं यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है बी और इधर साइड कितना है और कितना है जो जैसा है वैसे लिखते इसी क्या होगा न कि आपको कभी भी कोई एक्वेशन अभी बनाओगे एक दो बार तो फिर आपको फटा-फट से जो है ठीक है अब इंहां पर देखिए हमारे पास हाइड्रोजन होगे नाइट्रोजन की बात है तो नाइट्रोजन रि अब हमारे पास क्या बचा आउक्सिजन जो है रियक्टेंट्स है कितना है त्री बी प्रोड़क्ट्स है कितना है इसा वेल्व मानिए जिससे जादा से जादा वेल्व निकल सके तो देखिए हमारे पास ए को मानते है तो दो सी निकल जाएगा असाने से ठीक है अगर जो मैं B को मान दो किसी को भी मान सकते हैं तो D भी निकल जाएगा फिर भी हमारे पास जो है equation बन जाएगा खर कोई बात नहीं हम यहाँ पर मान लेते हैं Let A equal to 1 तो C की value 1 निकल जाएगी यह सर अब यहाँ पर जो value है जिस जिस की आप उनकी रख रहे जिए C की value है तो 2 plus 2 जिसकी नहीं है कोई बात नहीं B equal to D 3B C की value 1 है तो 4 और 2D plus clear रही है नखला अच्छा देखिए B equal to D B equal to क्या है D D ऐसे तो B equal to D है तो यहाँ पर मैं ऐसा लिख सकता हूँ 3B equal to 2B plus E D की जगा तुमने क्या करते है 2B अगर देखिए B2 है तो DB2 होगा तो यहाँ पर इमने जो क्या कर दिया बस clear रही है yes sir तो यह को क्या लिख सकते B equal to 4 plus E इसको equation मैंने 1 माल लिया इसको equation कितना माल लिया 2 माल लिया इसको 2B कहा गया फिर यह 2D जो आपने 2B लिखाए कर वो कहा गया थी यह देखिए B equal to D है इसका मतलब है जो value B की होगी वही तो D की होगी तो D की जगा क्या B नहीं लिख सकते है तो वही क्या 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 B equal to D है तो हमने D की जगा पर क्या लिख देखिए B लिख देखिए इस प्रकास पर इसको equation 1 माल लेग इसको equation 2 माल देखिए अब हम क्या गरते हैं कि किसी एक term को कटा देखिए ताकि कि एक value निकल दाए चाहो तो B को कटा दो चाहो तो E को कटा दो आपकी इक्षा है मैं यहाँ पर लिख देता हूं नेक्स पेज में B equal to 2 और plus 2 E ठीक है equation 1 है दूसरा आपके पास B equal to 4 plus E यह equation 2 है ठीक है अब यहाँ पर मैं इसको minus कर देता हूं 1 को 2 से minus minus तो यहाँ से B से B cancel हो जाएगा तो minus 2 और plus E equal to 0 तो E की value कितनी निकल गई 2 गोलिया निकल गई यहाँ से में लोग कह सकते E की value निकल गई 2 अब हमारी बारी है अगर किसी तरीके से B निकल गई देखिए B इकल टू टू प्लस E तो E की value आपने कितना निकल गई 2 तो 2 इन्टू 2 तो कितना हो जाएगा B की value 4 और 2 6 हो जाएगा तो D की भी value कितनी हो जाएगे 6 हो जाएगी अब A की निकल गई B की निकल गई C की निकल गई D की निकल गई A की निकल गई अब इस value को हम put कर देते है तो A की value 1 है 1 है तो 1 ही रहने रहने जाते है B की value 6 है तो 6 लिख जाते है C की value कितनी है 1 है तो 1 है रहने रहने जाते है डी की वेल्यू 6 है तो 6 लिए दें और E की वेल्यू 2 तो हमने क्या अगर दे तू लिए अब चेक करते हैं क्या बैलन्स हुआ है या नहीं हुआ है इस तरह से कैसे को क्योंकि यह मैथ है मैथ आपको जो है बचा देगा तुरब हम जी मसें बुलिए क्या बुले तरी कैसे निकाले यहां से निकाले इन दोनों को माइनस कर दिए ठीक है तो यहां से मैं क्या करा बस इस प्रकार से जो है जो है कर ले अच्छे करते हैं सलफर वार्ट सलफर वार्ट आइड्रोजन छे दो चार दो छे नाइट्रोजन छे नाइट्रोजन छे आउक्सिजन 6 इन्टू 3 18 4 12 16 16 इन्टू 18 बिल्कुल बैलनस है और इस प्रकार से जो है क्या कर लिए आपने जो है बैलनस कर लिए बुले क्लियर है यह सर्थ ठीके ज्यादा हार्ट हो गया ठीके चलिए अब हम बात करते सकेंड कुशन की फिर उसे मेरे को एवी सीडी आता है तो मैं लिख देता हूँ इसके नीचे एक पहले एक क्विशन लिख लेते हैं हूँ एन्टू प्लस एन्ए एन्टो थ्री क्या आप लोग एक बार ट्राइ करेंगे इसको मैं एक नट के लिए समय दे दूँ ताकि कि आप लोग बस एक बार बनाओगे ने तो आपको ज़्यादा के लिए अटिम लेगे बस इसलिए जो है मैं आपको जो है एक नट का समय दे रहा हूँ कुछ पुछना चाहरा है इमात सिन कुछ पुछना चाहरा है इमात सिन दे दे वेक्षवता इस दे प्रत प्रता प्रते है के लिए है जो है थावा है थाँ कुछना चाहरा है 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 जी बताए ये सोनी बना लिए ओके गूट गूट गलती से हो गया था ओके ठीक चली मैं बनाओ चली मैं बनाता हूँ अदो के मेरे को भी सीडिया रहा है मैं लिग दे रहा हूँ हांधी बली पुले ते ते तो हांधी बली बनाता है ए वांधी कितना है वन ली गटना है वन रहा और डी कितना है वन वन एड़ो बार्ण टू टू हो गया तो यहाँ पर नाइट्रोजन थ्री है न दो और एक तीन तो यह जो है आपका बैलंस नहीं हो आधी चलिए पापा से चलते हैं हम लोग यहाँ पर देखते हैं हमने एबीसीडी लिख दिया इधर साइड नाइट्रोजन कितना है टू ए बड़न साइड नेट्रोजन तो दियारिकितू ए प्लस दीनिया प्लस भी आएगा प्लस आपके पास कितना ओ जाएगा भी एक वाल टू तो डी आपके बाद कितना है नाइट्रोजन तू डी है सर टू डी वैली है सर टू तू दू सिक्वेंस में लेना अभी यहां पे ऐसा नहीं सूचना कि सर रहं पहले मैटल को लेकिस्वेंस में लोगों कोई छूटे ना तो इधर साइड कितना है आपका B और इधर साइड कितना है लोग तो सी इधर साइड नाट्रोजर हो गया हमारा अब हमारे पास क्या अब मुझे बताए कि किसको मानना ज्यादा आसाम रहे है C को सर C को 1 मानते है तो B की वेल्व जो है निकल जाएगे C की वेल्व अलग लग कैसे आ रही है तो छुड़ गया एक है नाइट्रोजन है तो 2A प्लस B ठीक है इधर साइड है 2D फिर सोडियम है सोडियम की वेल्व कितनी आ जाएगी इधर साइड है BE और इधर साइड है 2C ओक्सिजन कितना इधर 3B और एक्वाल टू C अगर मैं किसको माल लूँ लेट्ट सी इक्वाल टू वन लेट्ट सी इक्वाल टू वन माल लेखा हूं तेरी खाल से ना कुछ छूटा हो भाया ठीक है सरडी इन निकल रहा है सर मैं यह निकल रहा है क्योंकि यह एंट्टू एंट्टू दोनों सेल नहीं होगा न जब रियक्शन होगा तो हमारे पास एंटू ओ होना चाहिए ठीक है अब देखते हैं ऑक्सिजन जो है अगर यह बैलस नहीं होगा क्योंकि एंटू यहाँ पे रिप्लेस कर देगा तो एंट्टू एंग उर्थ्रे क्योंकि रियक्शन ही नहीं भाई एगर टेक कर लेते हैं अगर जो नहीं हुआ तो मैं भी मिस्टेक होगा, मैं आपको क्रेक करवा के जो है बेज भूगा, ठीक है, तो यहाँ पर लेट सी, अगर जो मैं देख लेता हूँ, कि अगर जो बैलन्स हो रहा है, तो ठीक है, नहीं, फिर आम उसको दूसरे कोश्चन को कर लेंगे, हमारे पा तो यहाँ पर हमारे पास B1 हो जाएगा, तो C B1 हो जाएगा, क्या हो लेट, D equal to 2 हो जाएगा, C equal to 1, तो B equal to 2 हो जाएगा, तो यहाँ पर B equal to 6 हो जाएगा, 3 into 2, और D की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 5 हो जाएगा, C 1 हो जाएगा, तो हमारे पास निकल गए, C, B, D, A की value बाकी है, क्यांसे निकालते हैं, 2 A, B की जगह पर 2, D की जगह पर 10, तो A की value 4 हो जाएगा, अब हम चेक कर लेते हैं, अगर जाएगा, तो सही है, नहीं तो फिर equation में कुछ problem, 2 और C की value 1 है, D की value 5 है, चेक करते हैं, nitrogen 8 है, और 2 10 है, तो यानि कि nitrogen 10 है, sodium 2 है, sodium 2 है, फिर oxygen कितना यहां पर 6 है, 5 inch है, तो बिल्कुल सही है, यानि कि इस पर कास से जगह हो जाएगा, balance हो जाएगा, तो थोड़ा से question लिखने में गलती हो जाएगा, तो इसलिए कई बच्चों का answer नहीं आपाया, ठीक है, अब अब हम बात करते हैं, balancing of redox reaction, अभी तलग जो बात कर रहे थे, वो बिल्कुल simple simple type थे, लेकिन अब जो balancing करेंगे ना, उसमें iron आ जाएगे, तो इसलिए जो balancing of redox reaction होते हैं, दो type के होते हैं, एक iron electron method, इसी को half method भी कहते हैं, half redox method, कैसे होते हैं, दिखाएंगे भी, समझ में आप बताएंगे, ठीक है, दूसरा होता है, आपका oxidation number change method, हम सबसे पहले बात करेंगे, कि half method या iron electron method, कैसे बनता है, तो आपको मैं कुछ rule बताता हूँ, उस rule को दियांदा, कि कैसे किस प्रकास होता है, इसके rule method को आप एक बार अभी देखें, जब question कराऊंगा, तो फिर आपको उस rule को जो है, चीज़े ज्यादा clarity में, फिलाल जो है, तीन-चार निट सुनिएगा, सबसे पहले आप क्या कीजिए न, इस iron वाले equation को लिख लिजिए, मैं आपको ऐसे अवर भी बता रहा हूँ, फिर लिखा हुआ भी है, सबसे पहले क्या करना है, कि जो भी equation है, iron के form में लिख लिखें, फिर उसको क्या कीजिए, oxidation and reduction है आपको अलग-अलग कर लिखें, जो भ सभी एटम को balance करना है, except hydrogen and oxygen को, ठीक है, oxygen को balance, चिंता मत की, जब तुरन समझ में आने लगेगा, जब इस question करेंगा, तो आपको ज़्यादा क्लिए टिम ले, मैं लिखते भी चली जाओ किया, इसी आपको, राइव दा equation in ionic form, सबसे पहले हमें क्या करना है, equation को लिखना है, जनरली आपको दिया रहेगा, अच्छा, इस method को दिया था, jetty and law, मैं ने दिया था, 1970 में, इसके कुछ, जो है, point होते है, किस प्रकार से में चलना, जैसे जैसे लिखा हमें, वैसे लिखना, सबसे पहले मैं आयन के form में लिखा, फिर इस redox equation को two half में तोड दिया, oxidation and reduction, तीसर हमने क्या करा, कि दोनों को separate के form में लिख लिया, अब उसके बाद third क्या करना, कि hydrogen and oxygen को छोड़के बाकी सभी element को balance करना, फिर आपने बाकी सभी element को balance कर दिया, फिर क्या करना, oxygen जिधर side कम हो, oxygen, जिधर side कम हो, जैसे मालूब, एक side three oxygen है और एक side two oxygen है, तो जिस side कम होगा, उस side आपको क्या कर देना है, H2 जोड़ देना है, अब जितना H2 ज्यादा आजाए, उसको क्या करना है, H plus के form में है, two, three, fourth, इस form में लिख देना है, फिर इस H plus को, आपको समझ में आने लगेगा, ठीक है, फिर हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले, बिल्कुल अभी चिंता क्यों कर रहो, अभी जस्ट हम कोशन कराएं, तो ज़्यादा क्लेटी मिलती है, मुझे पता है, हर बार बच्चे बोलते हैं कि सर रूल समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन जैसे ही एक कोशन करते हैं, तो बिल्कुल क्लियर होने लगता है, फिलाल अभी रूल पर जिहान देजे, मैं जो बता रहा हूँ, उसको एक पर सुनिये अराम से, कोई दिक्कत नहीं होगा, मैं बता रहा हूँ, फिर आप मेरे से दस निट बाद बाद जो पूछेगा, आपको बिल्कुल आप कोई सर थमझ में आगे, हमें सबसे पहले क्या क गएंडी के से अध़ decision को लिखना है, उसको oxidation and reduction हाप में तोड़ देना है, अगर oxidation and reduction हाप को तोड़ने के बाद आपको क्या करना है, कि balance करना है, except hydrogen and oxygen को, फिर क्या करना है, कि oxygen को balance करने के लिए जिधर साफ डफेशेंट oxygen होगा, उधर साइड आपको H2 जोड देना है और फिर H2 को balance करने के लिए H प्लस आयन कर देज़ेगा और फिर क्या करना है कि electron को charge को balance करने के लिए electron को represent कर देज़ेगा और फिर दोनों equation में इस प्रकार से add की दिएगा ताकि कि electron जो है cancel out देगा अब यह सारी रूल जो है मैंने आपको एक थोड़ा से ऐसे बताने का प्रयास किया एक question के मात्यम से समझाते हैं तो आपको ज्यादा स्वज़ेगा जिसी यहाँ पर एक question दिया मैंने क्या कहा कि सबसे पहले क्या करना है आपको एक question को लिख लेना है हमने भी क्या गरा एक question को लिख लिए ठीक है से टू ओफोर माइनस और सी आर प्लस अच्छा इसमें ही टेंट्राइल मेतर नहीं लगेगा क्योंकि इसमें चार्ज बैलन्स नहीं होगा और आप भूलके भी नहीं सोचना कि sir a b c d 4 method दिया रहेगा पुट करके आंसा निकालोगा नहीं निकलेगा क्यों नहीं निकलेगा क्यों निकलेगा कि सबसे पहले equation को आयनिक फॉर्म में लिख लेना है फिर हमें क्या करना है इसमें देखना कि किसका oxidation हो रहा है किसका reduction हो र यहां पर प्लस 3 है तो इसका मतलब है यह वाला जो element है यह क्या हो रहा है इसका reduction हो रहा यहां पर देखते हैं यहां पर carbon का plus 4 है यहां पर निकालेंगे तो 2x और minus 8 equal to minus 2 तो x की value 3 आ रही है ठीक है तो यहां पर मैं जो है x की value कितना लिख देखते हैं 3 से यह कहां जा रहा है तो इसका मतलब यह क्या हो रहा है oxidation हो रहा है ठीक है अब ज्यांसर मालता है हमने कहता कि दोनों हाथ को अलग अलग लिखना है एक सैड में लिखता हूँ oxidation हाथ और दूसरी सैड लिखता हूँ reduction हाथ तो देखते कि कौन जो है reduction हाथ में जा रहा है और कौन जो है प्लस गोलिए रहे है और यह अच्छिडेशन में कौन जा रहा है C2O4-2 से कहां जा रहा है C2O4-2 यहाथ लग तुम मैंने कहां से क्लियर होगी आपकर मैंने कहां कहां सकते पहले equation लिखिए फिर उसमें देखिए किसका oxidation हो रहा है किसका reduction हो रहा है और उस हिसाब से oxidation हाप वाला लिख दिजिए and reduction हाप वाला दिजिए पर कार्ज बन पर फोर कैसे है तो यह oxygen पर minus 2 है ना तो 2 item है तो कितना हो जाएगा तो ठीक है अब यहां पर फिर मैंने third point क्या का प्रस्ट पॉंट क्या का आता है कि equation लिखिए फिर oxidation and reduction आफ रहा हो रहा हो तीसरा मैंने क्या का था कि आप सभी चीज को balance किजिए except hydrogen and oxygen आप उनको छोड़ देना यहां पर देखिए chromium 2 है तो chromium 2 ठीक है फिर मैंने कहा कि यहां पर देखिए carbon 2 है तो यहां पर carbon 2 हमने oxygen को balance नहीं क्या यहां पर carbon के दोरान हो गया कोई बात ने फिर मैंने क्या कहा कि oxygen को balance करने के लिए आप उनकी जगह पर क्या कर देजे water को add कर देजे तो इधर कितने oxygen है 7 इधर कितने 0 यानिकि 7 H2O जो हम क्या कर देंगे लिख देंगे क्या यहां पर लग समझ में आया अब क्या क्या कि जो यतना है मैंने कहा कहा सुरू सुरू न मैंने कहा कि सबसे पहले आप जो है क्या कीजिए equation को लिखिए उसके अंदर oxidation and reduction हाप को फाइल कीजिए आप hydrogen and oxygen को छोड़के बाकि सभी element को balance कीजिए फिर मैंने कहा कि जब आपने सभी element को balance कर दिया तो oxygen को balance करने के लिए जिधर सेट कम oxygen होगा तो उसकी जगह पर उतना ही H2 को क्या कर देजिए add कर देजिए यहाँ पर देखा 7H2 हो था यहाँ पर मैंने कितना add कर देजिए 7H2 अब देखिए hydrogen बढ़ गया है तुमने कहा था hydrogen बढ़ जाए तो आप उसको H plus के form में क्या कर देना है यहाँ पर लिख दरता हूँ प्लस 14H plus यहाँ पर चेक करते है कारण दो oxygen चार्ट तो यानि कि इसमें तुछ हम जाटी नहीं है oxygen दोन बरावर अगर ज़े कम होता तो है हाँ भी भूली बरूं तो oxygen में वाइनस 2 भी तो है सब आपको उसकी चिंदा नहीं करना है हमने चार्ट बैलेंस करने के लिए 14H plus लिया है ना तो आपको इसकी चार्ट नहीं देखना कि इसमें माइनस 2 है आपको सिंप्ली देखना कि कितना ज्यादा oxygen है इधर 4 है तो इधर 4H2 डाल दीजिए इधर 5 ज्यादा है अगर सब्सक्राइब तो इधर 2 होता तो हम क्या करते तो साथ था इधर 2 है यारी कितना कम है पांस तो पांस है ठीक है हम ऐसा नहीं करते क्योंकि हमारा जो मैथड है वो इसी प्रकार से बना हुआ ठीक है यह बेसिक लिए तीन जगह बार करता है एसीड के लिए बेस के लिए एन नुट्रल एलिमेंट के लिए जो है क्या करते है इस मैथर का यूज करते है ठीक है तो आपको जहां भी एसेडिक मिडियम दिख जाए बेसिक मिडियम दिख जाए यहां पर कैसा है आपका एसेडिक बेसिक मिडियम के लिए आपको थोड़ा से एक पॉइंट एक्स्ट्राइड करेंगे, अगर आपने इसे बीक सिखिया तो बेसिक सिखना कोई बड़ी वार नहीं लिए, फ्लाल फिर ते देखिए हमने क्या करा कि सबसे पहले दोनों हाफ में लिख दिया, एलिमेंट को बैलन्स किया, एक्सेप्ट एंड हाइड्रोजन एड ऑक्सिजन को, फिर जिसमें जितना कम था ऑक्सिजन उतना साइड वाटर जोड़ दिये, और उसकी जगह पर जितना हाइड्रोजन जाद आता तो उसकी जगह पर एच प्लस कर दिये, अब जो हमने कहा था कि इस चार्ज को बैलन्स करने के लिए, आपको क्या गरना है, इलेक्ट्रोजन का एड करना है, इस पर देखिए माइनस टू है, और हाइड्रोजन पर प्लस फोर्टीव है, आपको में तरीका बता रहा हूँ, आप ध्यान सुनना, इसका मतलब यहाँ पर प्लस टू है, और य जिदर साइड कम होगा, उधर साइड करना, पॉजिटीव वाले में उधर साइड एड करना, जिदर साइड क्या हो जादा हो, जैसे निगेटिव अगर चार्ज आ गया, तो समझ जाना है कि उधर साइड एड करना, जिदर साइड निगेटिव कम हो, जैसे माइनस टू, कि आपको क्या करना है कि जिधर साइड सब पूच कीजी मैं यहां पर देखो कि चार्ज हमने निकाला कैसे निकाला इस वाले मॉलेक्विल्स पर माइनस टू है इस वाले पर फॉर्टी ने प्लस एक अड्रोजन पर प्लस तो यहां पर टोटल कितना अगे है प्लस 12 और प्रोमियम के एक अड्रम पर प्लस 3 है तो दो करेंगे तो पॉजिटीव वाले के साथ अब क्या करेंगे और दूर भागेंगे चार्ज चार्ज होगा और यहां पर आठ आ गया इसका मतलब है अब बचा खित्मत छेई तो पॉजटीव पह चार्दी, छो है, क्या होगया आपका बैलस हो गया अब इसको बैलस करते हैं यहां पर minus 2 है और इधर चांज कितना है? 0. मैंने कहा था कि minus कि just opposite वाले पेड़ करने कितना minus 2 है तो इधर कितने एड़ करने कि? 2-2. क्या समझ में आया? एक दूप कुशिन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा. पस यहीं तलक खेल था, बाकी खतम होगे, अब आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आईगी, अब ध्यान से सुनना, क्या करना कि इस electron को तो हमने, इसने equation ने दिया नहीं था, तो हम क्या करेंगे, कि इस electron को cancel out करेंगे, जैसे भी करना हो, हम यहाँ पर 2, 3 से multiply करते हैं, इस equation को म मान लिया 1, इस equation को मान लिया 2, मुझे देखी, electron को cancel कराना, इधर साइड 2 है, इधर साइड 6 है, तो इसको किते से multiply करो, इसको किते से multiply करूँगा, तो 1 से, आप चाहो तो लिग भी सकते हो, नहीं लिग सकते हो, अब क्या किया है, हमने इस equation को C2O4-2, इधर साइड 3, और इ C2O4-2, बोले, साइड 2 electron, इधर साइड 2, मैंने क्या कहा कि, अब हमारे पास electron तो था नहीं, अगर electron था नहीं, तो हम लोग क्या चाहेंगे, कि electron जो है, cancel out हो जाए, ठीक है, तो cancel out करने के लिए, हमने क्या करा, कि इसको ठीज़, क्योंकि electron हमारे equation में नहीं था, किसी भी तर क्या कर देंगे, cancel out कर देंगे, हमने देखा कि 2 electron इधर 6 है, तो 3 से पूरे equation को multiply करती है, जैसी करेंगे तो 3C2O4-6CO2-, और इधर कितना हो जाएगा, 6 electron हो जाएगा, बोले, क्लियर है, यहां पर देखी क्या हो गया, कि इसमें तो मने कुछ किया ही नहीं, हाँ जी, बोले, स्थिक से C, C, O2 कैसे है, जैसी थी से पूरे equation को multiply करेंगे न, तो 2, 2, 2, 3, कितना हो जाएगा, जैसी तो बस जाएगा, आपने डबल सी करेंगे, जैसे हो, ठीक है, अब से ही है, अब से यह है, जैस्टा है, ओके, आप यहां पर देखी, C R 2 O 7 minus 2 plus 14 H plus और 6 electron और साथ में क्या हो जाएगा 2 C R plus 3 plus 7 H 2 अब इन दोनों equation को हम क्या कर देते हैं add का देते हैं क्या हो जाएगा equation, final equation आपका आप देगे 3 C 2 O 4 minus 2 और इधर साइड reactant वाले को reactant साइड लिखिएगा C R 2 O 7 minus 2 ठीक है प्लस 14 H plus तो 14 H plus और साथ में कितना हो जाएगा 6 electron इधर साइड 6 C O 2 electron को बाद में ले देगे 2 C R plus 3 plus 7 H 2 O और साथ में किया लिखिए 6 electron अब ये electron, electron क्या हो जाएगा? cancel out हो जाएगा अब चेक कर देग क्या हमारा equation balance वा? carbon 6 oxygen इधर कितना है? 12, 7, 19 तो 12, 7, 19 ठीक है? chromium की बाद करते है 2 chromium 2 hydrogen की बाद करते है 14 H plus तो हमारे पास कितना है? 14 अब हम चार्ज की balance की बाद करते हैं इधर साथ माइनस 6 माइनस 2 प्लस 14 इधर साथ कितना है? प्लस 6 तो 8 में से यानि कि 14 जाएगा तो प्लस 6 यानि कि बिल्कुल सही है तो इस प्रकार से मनों क्या कर सकते है? इक वेशेर को balance कर सकते हैं तो थोड़ा से मानता हूँ बहुत हाड होगे फिर से ध्यांत सुनिए हमने क्या कहा एक एक करके फ़ले मुझे एक बार पूर और फिर से scenario को समझाने देजे कोई दिकतने हम लोग next class में बहुत सारे question करेंगे आपको मैंने अभी बस ये बीस आपको जो है आज जो है बनाया next class में इसके बारे बहाँ दिवले बहुत पले आप पूश लीजिए सर इसको रिड़क्शन वादी को सर वन से क्यों किया दर हाँ क्योंकि हमें ने electron को cancel out का मतर्ण नहीं भी करते तो क्या दिक्कत था वन हमने लिखने के लिख दिया कि इसको हमने कित्ते से मल्टिक हमें इसके पास दो electron इसके पास 6 electron क्योंकि electron को हमें cancel out करना पड़ेगा तभी हमारा जो है क्योंकि हमारे पास equation में electron नहीं दिया है हम कहां से electron को आगे ले जाए पाई तो इसी लिए electron को balance करने के लिए हमने क्या करा यहां पर charge को balance करने के लिए electron लाया और final में electron नहीं था तो हमने का इधर 2 है इधर 6 तो इस पूरे equation को 3 से multiply कर देते है थाकि कि electron इलेक्ट्रों इलेक्ट्रों जो है cancel out सबसे पहले आपको क्या करना है कि equation को लिखना है फिर आपको oxidation half and reduction half में लिखने के बाद आपको क्या करना है hydrogen and oxygen को छोड़के बाकि सभी element को क्या कर देना है balance कर देना है जिधर side oxygen कम होगा उधर side उतना जितना कम होगा oxygen उतना ही H2O के साथ जोड़ देना फिर देखेंगे कि कितना hydrogen जादा है उसको balance करने के लिए आप H plus का use कीज़ेगा फिर हम देखेंगे कि charge को balance करने के लिए electron लाएंगे अगर positive जादा है तो positive के साथ electron इड़ करना difference है कि side हम add करें ताकि कि जोड़ बैलन्स हो लेकिन आप इस तरीके को ज्यान रखेगा कि हमें positive ज्यादा है तो positive के साथ electron इड़ करना है negative जिदर करना है तो negative के साथ क्या करना है electron को add करना है अगर आप इस तरीके से इसको याद रखते तो आपको electron को add करना निदिकत नहीं होगा वैसे अगर जोना बताओं कि पहले लोग जोए क्या करते थे कि देखते थे कि इधर साइड यानि कि इधर साइड माइनस टू है तो इधर साइड कितना होना चाहिए तो इधर साइड टू electron add करेंगे तो और negative charge बार जाएगा तो इधर साइड कितना चाहिए तब जो है इस प्रकार से सोचे तो अब हमें इस प्रकार से नहीं सोचना है हमें simply क्या करना है कि इधर साइड करना है जिधर साइड पॉजिटिव ज्यादा हो और negative क्या हो कम चाहिए अध्र चाहिए जरू निकालना और इस प्रकार से हमें क्या करेंगे इस टाइप के कोशन को सौल करेंगे है हाँ बुले अब रूम बुले क्या कुछ नहीं है कि नहीं को और कुछ पूछना है कि नहीं से एक रफ में रिवाइस करा देता हूं फिर से नहीं स्क्लास में हम बहुत सारे कोशन करेंगे तीन चाहब तब आपको ज्यादा किलर टीम लेगे फिलाल हमें यह धियान रखना ह है कि oxidation सबसे पहले reaction लिखिएगा oxidation reduction आप में दो separate पार्ट में तोड़ लिजेगा फिर हम क्या करेंगे कि जो hydrogen और oxygen हो उसको छोड़के सभी element को balance करेंगे जिदर साइड oxygen कम होगा तो उतना ही हम लोग क्या करेंगे हम लोग क्या करेंगे फिर हमारी बात आती है electron की तो electron उधर साइड जोड़ना जिदर साइड जादा हो निगेटिव क्या हो प्र लास्ट में क्या करना उन दोनों reaction को इस प्रकार से माइनस करना ताकि कि electron cancel out हो गया है चाहे तो आपको multiply करना पड़े चाहे तो आपको divide करना पड़े तो आप इसके लिए कर सकते है और इस प्रकार से जो है क्या करना कि final में जो है तो आपको अड़ी करेंगे ठीक है तो अले क्लिए हो गया यह सुर्व